Welcome back everyone. तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आज के हमारे पहले मैच के बारे में, जो कि T10 का मैच है। कल जो है ना मैचेस थे नहीं सुबह मॉर्निंग में, तो मुझे मैसेज किया था लोगों ने कि भाई मैचेस तो है नहीं, तो T10 ही कवर कर लो। और T10 में कवर करता भी था पहले, बट जैसे आपको पता लगा होगा कि अनएक्सपेक्टेड मैच ज़्यादा और नॉर्मल मैच कम, यानी कि 10 में से 8 मैच अनएक्सपेक्टेड हो और 2 मैच नॉर्मल हो, तो प्रॉफिट में बंदा कैसे रहेगा। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ इस मैच की, जिसकी अभी आप वीडियो देख रहे हो, जो मैच होगा SPH और CJG के बीच, जो कैसा मैच है, one sided match. One sided match का मतलब तो समझ में आता ही होगा, एक टूर्नामेंट की जो सबसे स्ट्रॉन्ग टीम होती है ना, उसके अंदर शामिल है। छः मैच खेली, छः के छः विन। और SPH जिसकी अगर मैं बात करूं, बारह मैच खेली है, जिसमें दस हारी और दो जीती है। तो ऑब्वियसली बात है वन साइडेड टीम हुई कि नहीं हुई CJG की टीम और SPH की टीम जो टूर्नामेंट की सबसे कमजोर टीमों के अंदर शामिल है। सिंपल सा गेम है Dream11 यूजर्स के लिए। आठ प्लेयर आपको लेने हैं CJG से, तीन प्लेयर SPH से लेने हैं, क्योंकि SPH देखिए कितनी भी ख़राब टीम क्यों ना हो, टीम में कुछ प्लेयर अच्छे होते हैं ना, तो तीन प्लेयर यहाँ से बहुत अच्छे हैं और आठ प्लेयर आपको CJG से लेने हैं Dream11 में। और अगर आप लीग इलेवन वगैरह में खेलते हो, सेवन फोर का कॉम्बिनेशन चलेगा। एक प्लेयर CJG की तरफ से कंडीशन वाइज ड्रॉप करना है और बेहतरीन टीम बन जाएगी। तीन तो वहाँ से होंगे ही होंगे, एक प्लेयर आपको और बता दूंगा। तो ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं होगा और सिर्फ और सिर्फ आपके कहने पे वीडियो बना रहा हूँ, वरना मैं आपको बताया वीडियो T10 की बिल्कुल स्टॉप कर चुका हूँ। वो जब नए नए मैच होते हैं टीम के, तब मैं जाके वीडियो बनाता हूँ। सबसे पहले तो जो वीडियो को देख रहे हैं लाइक कर देना, और हाँ, जिसने इस वीडियो पे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा लाइक और कमेंट किया, वो फ्री में गिव अवे विन कर गया। आप भी कर सकते हो, अभी भी इस वीडियो में आपको कमेंट करना है, ठीक है। मैं पांच लोगों को सेलेक्ट करूंगा और अगर वो पांच लोग, कौन से पांच लोग होंगे पता है, वो वो लोग होंगे जो चैनल के सब्सक्राइबर है। अगर आपने नहीं किया तो ज़रूर कर देना। मैं पांच कमेंट पिक करूंगा और रैंडमली उनको अमाउंट दूंगा। तो आप वीडियो तो देख ही रहे हो, कमेंट जरूर करके जाना ताकि आपको फ्री का रिवार्ड मिले। बाकी इस वीडियो में तो मैच की, देखिए वीडियो तो देखोगे ही, उसमें तो कोई डाउट नहीं है, लेकिन अगर आप कमेंट करोगे और अगर आपको वो कमेंट रैंडम में सेलेक्ट हो गया तो फ्री का रिवार्ड मिल जाएगा। बस इतना ध्यान रखना, गिव अवे उनके लिए है जो चैनल के सब्सक्राइबर है और जो वीडियो को लाइक करेंगे। लाइक तो वैसे ही आप लोगों को कर देना है, बताने की जरूरत भी नहीं है। देखिए सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ इस सीरीज के मैच के बारे में, तो इकतालीसवां मैच होगा, सबसे बड़ा टूर्नामेंट रहा है ये ECS का। उसके अलावा बार्सिलोना ये टूर्नामेंट है, CJG और SPH का मैच होगा। इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग एक बज के पंद्रह मिनट पे मैच स्टार्ट होगा। जो लोग ऐसे हैं जो वीडियो को तो देख रहे हैं लेकिन टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं, तो मेरे भाई मैच की जो फाइनल टीम होगी ना, फाइनल टीम किसको बोलते हैं, जो टॉस के बाद बनती है, और वो ऑब्वियस ही बात है, ये तो फिर T10 का मैच है। अगर एक बार के लिए ODIs वगैरह चले तो उसमें तो फिर भी चल जाता है कि चलो स्ट्रॉन्ग। और फिर दूसरा बड़ा पॉइंट क्या, एक बहुत स्ट्रॉन्ग टीम और एक बहुत कमज़ोर टीम के बीच मैच है, तो टेलीग्राम का काम सबसे इंपॉर्टेंट है।
डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक दिया है और कमेंट बॉक्स में भी। प्लस में अब बैटिंग ऑर्डर का तो देखिए मुझे पता नहीं है क्योंकि मैं खेलता नहीं हूँ जनरली इन मैचेस में। अभी मैं बड़े बड़े मैचेस ही इन्वेस्ट करता हूँ और बड़ा बड़ा इन्वेस्ट भी करता हूँ, बड़े बड़े मैचेस में खेलता हूँ, ठीक है। अब इनमें अगर बैटिंग ऑर्डर आता है तो मैं आपको शेयर कर दूंगा, वरना फाइनल टीम तो आएगी। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक जो दिया है ना, फटाफट क्लिक करके ज्वाइन कर लो। अगर मैं बात करता हूँ इस मैच के बारे में, देखिए ये चीज़ मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, बारह में से दो विन और दस लॉस SPH के। CJG जो छः के छः बैक टू बैक विन करके आ रही है, तो ये चीज़ तो क्लियर है, CJG की टीम विन करेगी और उसी के हिसाब से आपको टीम भी बनानी है, ठीक है। बाकी देखिए पिछले सात मैच में पिछले सात मैच में छः टीम छः मैच जो जीती है वो बॉलिंग करने वाली जीती है और एक मैच बैटिंग करने वाली टीम। एक्सपेक्टेड लाइनअप की अगर मैं बात करता हूँ, सबसे पहले हम बात करने वाले हैं SPH की, तो इब्राहिम हुसैन और अयाज अहमद जो है ओपन करेंगे, Mohammad Azam one down, Zalha Haider second down, Mujahid, Maroof Hussain, Mohammad Saqib, Alif, Ali Sahuja, Jawad Hussain, Waqas Mirza के साथ साथ अफाक हुसैन। ये एक्सपेक्टेड लाइनअप है। इससे कहीं ज़्यादा बेटर चीज़ आपको स्कोर कार्ड में समझ में आएगी, वो भी दिखा देता हूँ। बट स्टिल कई प्लेयर ऐसे अगर हो जो नहीं खेले हो अभी तक, तो स्टेट्स आपके काफ़ी काम आने वाला है। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं SPH की, तो देखिए यहाँ से हाईएस्ट स्कोर, ये बैटिंग ऑर्डर है और ऐसा हो सकता है पॉसिबिलिटी कि यही बैटिंग ऑर्डर इस मैच में भी हो जिसकी अभी आप वीडियो देख रहे हो। तो इब्राहिम हुसैन, अयाज अहमद जो है ओपन, फिर मोहम्मद आजम वन डाउन, जलाल हैदर, मुजाहिद, मारूफ और साकिब, ठीक है। बॉलिंग में ये टीम क्या है हार गई थी, ज़्यादा स्कोर तो था ही नहीं, तो उन्होंने ओपनर ने ही चेंज किया और ये टीम जो है मैच को हार गई थी। और देखिए कितना ज़्यादा स्कोर इन लोगों ने बॉलिंग से दिया था। मेन पॉइंट ये है कि मोहम्मद आजम बैटिंग से भी पॉइंट देगा और बॉलिंग भी करेगा, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। उसके बाद सेकंड मैच की अगर मैं बात करता हूँ तो आजम ने यहाँ पे भी काफ़ी अच्छा स्कोर किया। इब्राहिम हुसैन, देखिए दो प्लेयर तो कंफर्म जो पिक करने ना वो ये दोनों ही है, इब्राहिम और मोहम्मद आजम, ठीक है। तीसरा प्लेयर जलाल हैदर है, जो कि अगर मैं आपको बोलूँ ना बॉलिंग बैकअप भी देगा और बैटिंग भी। ये तीन कंफर्म पिक करने वाले प्लेयर है यहाँ से। चौथा सेवन फोर जो खेलते हैं उनके लिए डिफरेंट प्लेयर मैं बता दूंगा। उसके अलावा यासिर रज़ाक एक विकेट और इब्राहिम हुसैन एक, सबको विकेट मिला था ओवरऑल, ठीक है। मोहम्मद आजम को दो विकेट मिले। ये तीसरा मैच था जिसके अंदर Azam wicketless, but main point ये कि बॉलिंग किया था बंदा, और प्लस में इब्राहिम सत्रह, जलाल चार और अयाज ग्यारह, ठीक है। सेकेंड टीम जो काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है, अगर मैं इसकी बात करता हूँ तो लगभग कंफर्म ये टीम विन करेगी। देखिए यहाँ से यासिर अली और हमजा सलीम दर जो है ओपन करेंगे, अबू बकर सिद्दीक वन डाउन, फारूक हुसैन, फारूक सोहेल, आमिर हमजा, मोहम्मद उमर वकास, बिलाल असलम, असद अली, फैसल सरफराज, मुदस्सर ज़िया और आदिल रज़ा, ठीक है, या राजा दिल भी बोल सकता हूँ। ये बेंच के प्लेयर है जिनमें गुलाम दस्तगीर एक बहुत ही, मतलब सारे ही अच्छे, ये टीम बहुत स्ट्रॉन्ग है, इनके सारे बेंच के प्लेयर अच्छे हैं। अगर ये सेम लाइनअप होती है, फैसल सरफराज और हमजा सलीम दर पावर प्ले में आएंगे, फारूक सोहेल, यासिर अली डेथ में आने वाले हैं। आखिरी मैच में जो हुआ था उसमें हाईएस्ट स्कोरर थे फारूक सोहेल और हमजा सलीम दर, और बॉलिंग में भी फारूक सोहेल ने तीन विकेट, यासिर अली ने दो, एक फैसल सरफराज, एक हमज़ा सलीम दर, एक आमिर हमज़ा। उसके अलावा इस वाले मैच की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे यासिर अली ने एक, फारूक सोहेल जीरो। फारूक सोहेल मेनली क्या डेथ में आता है, इसलिए कैप्टन या फिर कैप्टन नहीं तो कम से कम वाइस कैप्टन का सबसे बेस्ट चॉइस होगा। और बाकी कैप्टन सबका फिक्स है हमज़ा सलीम दर, और वो सबसे बेस्ट भी है। इस मैच में भी बॉलिंग से विकेट लिया। इस मैच में केवल यासिर ये फारूक सोहेल को विकेट नहीं मिला, बाकी सबको विकेट मिला। इस वाले मैच में यासिर अली हाईएस्ट स्कोरर थे और सरफराज तीन, आमिर हमज़ा दो, बिलाल असलम दो और वहीं पे हमज़ा सलीम दर दो। स्कोर कार्ड के बाद अब हम बात करते हैं टीम की, तो फाइनल स्मॉल लीग की टीम मिलने वाली है Telegram Channel पे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आपने अगर ज्वाइन नहीं किया है तो ज़रूर ज्वाइन करना, और वीडियो तो देख ही रहे हो, कमेंट करके ज़रूर जाना, ठीक है। चलिए टीम की बात करते हैं। ज़्यादा डिफरेंस आएगा नहीं टीम में, काफ़ी सिंपल वे में आपकी टीम बनेगी। विकेट कीपिंग सेक्शन में देखिए एम हुसैन, फारूक सोहेल, वकास और ए हुसैन, ये दो चार ऑप्शन है जिनमें सबसे बेस्ट होगा फारूक सोहेल, जो बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देगा। बैटिंग सेक्शन में आने के बाद यहाँ से आपको पिक करना है ए अहमद को, जो मैंने बता दिया था ना, ये आज अहमद जो बैटिंग बॉलिंग दोनों देगा। उसके अलावा दूसरा प्लेयर रहने वाला है आपका I Hussain, same Ibrahim Hussain opener player, जो काफ़ी अच्छा हिटर है टीम का। और उसके अलावा यहाँ से बिलाल असलम को, बिलाल असलम को सिर्फ और सिर्फ इसकी बॉलिंग की वजह से ले रहा हूँ, ठीक है। तीन प्लेयर लेने के बाद उसके बाद आ जाइए ऑलराउंडर सेक्शन में। आने के बाद Hamza Saleem Dar must needed player, Yasir Ali must needed player, और उसके अलावा जे हैदर, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि इस टीम से जो तीन मेन प्लेयर है वो तीनों मैंने ले लिए हैं। डायरेक्टली हम चलते हैं बॉलिंग में। बॉलिंग में जाने के बाद आमिर हमज़ा, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट और तगड़ा विकेट टेकर बॉलर है, मतलब चारों आपको इन्हीं के लेने हैं, ठीक है। ए अबू बकर सिद्दीक जो काफ़ी कम सिलेक्टेड है, बट स्टिल काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर होगा, क्योंकि अगर ये टीम एक्सपेरिमेंट करती है बॉलिंग करेगा और विकेट लेके जाएगा। देखिए क्या ये लगभग मेरे अकॉर्डिंग जो है ना सबकी टीम आने वाली है, मैक्सिमम लोग इसी टीम के साथ आएंगे और लगभग कंफर्म भी है ये चीज़। गेम जो डिपेंड होगा ना वो वीसी पे होगा, कैप्टन वर्सेस वाइस कैप्टन पे। अच्छा एक चीज़ मैं भूल गया यार, एम आजम, जो बंदे ऐसे हैं, मतलब देखिए मैं ये सजेस्ट करूंगा आप इसी के साथ जाइए, क्योंकि अगर इनको ओवर कटा तो दिक्कत हो जाएगी आपके, तो आप इसको हटा ही देना, आजम को ही लेना। आजम तो जो मैं बोला था यार बैटिंग बोली मैं फॉरगेट हो गया, कोई नहीं चलता है। बी असलम को ले सकते हो अबू बकर सिद्दीक की जगह, है ना, ये लेना है, कंफर्म लेना है, ध्यान रखना, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टन देखिए मेरा जो है ना वही सबका होगा, मैक्सिमम लोगों का यही कैप्टन होगा। अब जो गेम होगा वो होगा वीसी के ऊपर। देखिए कुछ लोग लाएंगे फारूक सोहेल को as a vice captain, but ये टीम की क्या है ना, बैटिंग तो अच्छी है बॉलिंग अच्छी नहीं है। आपने देखा ही होगा पिछले मैच में भी एक बॉलर 20 प्लस रन, वो भी एक सिंगल ओवर के अंदर खा रहा है। तो वीसी के लिए लोग इसके साथ जाएंगे, बट मेरा वीसी रहने वाला है यासिर अली, क्योंकि देखिए बैटिंग इसकी आती है चौथे नंबर पे और ये करेगा डायरेक्ट ओपन, तो टी टेन फॉर्मेट में जो ओपन करे वो ज़्यादा बेहतर होता है कंपेयर टू फोर्थ नंबर। हाँ पहले बैटिंग आती है टीम की, उस केस में आप बना सकते हो। कैप्टन सबका फिक्स है तो भाई क्या ही दिक्कत आ रही है। तो ये मेरी टीम है और लगभग सारे प्लेयर बेस्ट है, चाहे सेवन फोर में खेलो चाहे थ्री एट में खेलो, जो आपको बेटर लगे। इस टीम के अलावा अगर कोई चेंज होता है, वैसे मोस्ट लाइकली होना नहीं चाहिए क्योंकि सब प्लेयर बेस्ट है और खेलेंगे भी।
बट फिर भी मान लो अपडेट होता है तो टेलीग्राम इन्फॉर्म कर दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर ज्वाइन कर लेना। वीडियो लगभग एंड है, लाइक करना और कमेंट करके जाना, ठीक है। Thank you दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।